हेलो बच्चो डिजी लेसंस साफ नवांकुर में आप सभी बच्चों का हार देख स्वागत है आज हम विसे हिंदी के अंतरगत बगुला और पैंसिल पाट का अध्यन करेंगे तो आईए देखते हैं बगुला और पैंसिल बाला को मिली एक पैंसिल उसने लिया एक कागज और बनाने लगी एक बगुला तबी पैंसिल उसके हाँ से छूटी लुड़क कर पैंसिल पलंग के नीचे चली गई बाला पैंसिल निकालने के लिए जुकी पर उसका हाँ पहुचा ही नहीं वह फुटा पैमाना मापक यानी स्केल जिसे आप अपनी भासा में स्केल बोलते हैं ना उसे लेकर आई पर वह भी नहीं पहुँचा फिर बाला लाई एक छड़ी पर उससे घसीटते नहीं बना तब ही कागसी बगुला बाहर आया मैं लाऊं उसने कहा यह पलंग के नीचे गया पर सबसे पहले वह लाया बाला की एक पुरानी गेन नहीं बाला ने कहा मेरी तो लंबी चीज गिरी है बगुला फिर गया इस बार वाई ले कर आया एक बाहन सुरी नहीं बाला ने कहा मेरी तो लिखने की चीज गिरी है इस बार बगुला गया तो पेंसिल लेकर ही आया बाला बहुत खोशुई उसने कहा मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ बगुले ने कहा मेरे पंक बना दो न बाला ने चित्र पूरा किया फिर उसने अपने मित्र को उड़ जाने दिया अवाया अनुभाव विस्तार नीची लिखे प्रश्णों के उत्तर दो प्रश्ण है बाला ने किसका चित्र बनाया उत्तर है बाला ने बगुला का चित्र बनाया दो नमबर पैंसिल लुड़कर कहां चली गई थी उत्तर है पैंसिल लुड़कर पलंग के नीचे चली गई थी फिर है कागस से निकलकर बाहर कोन आया उत्तर है कागज से निकल कर बगुला बाहर आया प्रश्ण करमांग दो बगुला द्वारा लाई गई बस्त को क्रम से जमाओ बासरी, पैंसिल, गैन तो बगुला पहले क्या लाया? गैन फिर बासरी और फिर पैंसिल किस ने किस से कहा? मैं लाओं बगुला ने बाला से मेरी तो लंबी चीज गिरी है बाला ने बगुला से मेरे पंक बना दो ना बगुला ने बाला से तो बच्चो अभी आपने बगुला पढ़ा क्या आप जानते हैं बगुला कैसा होता है? तो देखिए ये बगुला है यह सफेद रंग का होता है इसकी चौंच लंबी होती है इसकी टांगे यानि पैर भी लंबे होते होते हैं तो बच्चो बगुला की तरह अब हम आपको और भी अन्य पक्षियों की जानकारी देते हैं और चित्र देखकर उसकी पहँचान भी करवाएंगे तो यह क्या है कववा कववा तो आप सभी ने देखा होगा यह बड़ा ही बुद्धिमान पक्षियों है यह चुपके से खाने की चीज उठा लेता है सुना है बच्चो इसने भगवान के हाँ से माखन रोटी खाली थी अब आया बटेर बटेर की प्रजाती पहले अपने यहाँ नहीं थी लेकिन अब अपने यहाँ भी बटेर देखने में आने लगा है कहते हैं बटेर का अंडा अस्तमा वालों के लिए बहुत फायदा करता है और इसमें मुल्गी की तरह बीमारी भी नहीं होती ठीक है ना अब आया गिद यह सबसे उंची उडान भरने वाला पक्षी है इसे पता है क्या कहते हैं मुर्दा खोर पक्षी कहते हैं यानि यह मरे हुए शब को खाता है अवाया हंस यह बहुत सुंदर पक्षी होता है और इसके बारे में कहा जाता है यह चीर और नीर को अलग कर देता है यानि चीर यानि दूद और नीर यानि पानी दूद और पानी मिला कर रखें तो यह दूद दूद तो पी लेता है और पानी छोड़े देता है यह एक बार में चार से आठ अंडे देता है अब आई चुडिया चुडिया का रंग धलका भूरा और शफेद रंग का होता है ठीक है ना बच्चों इसको आपने अपने घरों की छतों पर भी बहुत बार देखा होगा इसका बजन 25 से 40 ग्राम होता है अब आई चील चील की आखें दुनिया की सबसे तेज आखों में मानी जाती है यह डेड़ किलो मिटर दूर से ही पानी के अंदर की मचली को देख लेती है अब आया बाज यह बहुत तेज रफ्तार से उड़ता है इसकी रफ्तार की ती तीन सो बीस किलो मीटर उड़ सकता है यह ठीक है ना अब आया मूर यह तो बच्चों सभी को बहुत जादा पशंद पक्षी है सभी से पसंद करती है यह देखने में भी सुन्दर होता है और सबसे बड़ी बाद यह हमारे भारत और म्यान महर का राश्टी पक्षी है ठीक है ना इसके सर पर कलगी होती है और इसके पंक रंगे विरंगे होती है 26 जून जनवरी 1936 को इसे राश्टी पक्षी घोशित किया गया था अब आया फाक्ता फाक्ता को गुगु पक्षी भी कहते है यह क्या है मुर्गी बच्चो यह पक्षियों में गिनी जाती है लेकिन यह ज़्यादा तेज उड़ा नहीं भर पाती थोड़ा थोड़ा उड़ती है और इसे लोग घरों में भी पालती है यह क्या है कबुतर यह हलका सलेटी या काले रंग का होता है यह अन्य पक्षियों की तरह इसके भी चोंच और पंक होते हैं और यह ठंडा पानी पीता है हरी मिर्च खाता है और मनुष्य की तरह बोली बोल सकता है तो आईए बच्चो अभी आपने बहुत सारे पक्षि देखी अब यहां कुछ चितर देते हैं और उनके नाम देते हैं उनको उनसे सही जोड़ी बनाना है तो आईए बनाते हैं यह क्या है मूर यह क्या है मुरगी यह क्या है चील और यह क्या है कउवा तो बच्चो आपने पक्षियों के बारे में फढ़ा सुना इन प्रशन उत्तरों को और यह जोड़ियां आपको अपनी नोटबुक पर भी लिखना है तो थैंक्यू बच्चो मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में तब तब के लिए बाई